बोचहां विधानसभा उपचुनाव की मतगणना सोलह अप्रैल को होनी है, लेकिन इस बीच तमाम राजनीतिक दलों की अपनी अपनी दावेदारी है। हर कोई अपनी जीत का दावा ठोक रहा है। इसी कड़ी में राजद के वरिष्ठ नेता shivanand tiwari ने भी बड़ा बयान दिया है। उनका कहना है कि मुकेश सहनी ने जो दावा किया है कि बीजेपी फाइट में नहीं है, इस बात से हम सहमत हैं। मुकेश सहनी का दावा है कि हम जीतेंगे, उनकी पार्टी लड़ रही है, वह कैसे बोलेंगे कि वह हार रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भाजपा फाइट में नहीं है। उसी तरह से राष्ट्रीय जनता दल का भी दावा है कि हमारा जो उम्मीदवार है वह अच्छे खासे मार्जिन से जीतेगा, क्योंकि मुकेश सहनी को सहनी समाज का वोट पूरा गया है। सांसद अजय निषाद ने मेहनत की, लेकिन भाजपा के लिए वह वोट में तब्दील नहीं कर पाए हैं। आइए सुनते हैं shivanand tiwari ने क्या तर्क दिए हैं जिससे यह समझा जाना चाहिए कि राष्ट्रीय जनता दल के हिस्से में जीत जा रही है। बोचहां विधानसभा राष्ट्रीय जनता दल के पास पहुंचने वाली है, अमर पासवान वहां जीतने वाले हैं।
देखिए, बोचहां में ट्रायंगुलर फाइट है, तीन उम्मीदवार हैं। वहाँ मुकेश सहनी ने दावा किया है कि बीजेपी फाइट में नहीं है, संघर्ष में नहीं है। इस बात से हम सहमत हैं। हम भी गए थे वहाँ, हमने भी जो देखा, हमको भी ये पूरा ये लग रहा है, स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि भारतीय जनता पार्टी वहाँ संघर्ष में नहीं है। अब मुकेश सहनी का दावा है कि हम जीतेंगे, भाई उनकी पार्टी लड़ रही है, वो कैसे कहेंगे कि हमारे हैं। उसी तरह से हमारा भी दावा है कि हम हमारा जो उम्मीदवार है वो अच्छे खासे मार्जिन से जीत रहा है। हमारा दावा इस बात पर आधारित है कि हमारे साथ कौन कौन वोट है वहाँ, या मुकेश सहनी के साथ कौन कौन वोट है, इसके इस पर जो है अगर जज किया जाए तो स्पष्ट दिखाई देगा कि हमारा उम्मीदवार जो है कायदे से अच्छे खासे मार्जिन से दिखा जीत रहा है। इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है कि मुकेश सहनी को जो सहनी समाज है, जिसकी अच्छी अच्छी खासी संख्या है वहाँ, वो माने टोटल उनको वोट दे रहा है। उसको तोड़ने की काफ़ी कोशिश हुई। अजय निषाद जो कैप्टन साहब के लड़के हैं, वहाँ से सांसद हैं, उन्होंने बहुत कोशिश किया, बहुत मेहनत किया। लोग तो बताते हैं कि अपने चुनाव में जितना मेहनत नहीं किया उससे ज़्यादा मेहनत किया। खदेड़े जाने के बावजूद, अपमान सहने के बावजूद भी बार बार जाना, उनको कोशिश करना, लेकिन उसमें उनको सफलता मिली नहीं। अब देखिएगा कि मुकेश सहनी के साथ सहनी समाज है और गीता उनकी उम्मीदवार है, रमई बाबू की बेटी। तो मान लीजिए जिस, जिस समुदाय से वो आती है, ये दो वोट तो दिखाई दे रहा है। हमारे साथ उम्मीदवार है कि हमारा जो कोर वोटर है उसके अलावा पासवान वोट हमारे साथ जुड़ा।
पासवान वोट जुड़ा। और आप खुद कह रहे हैं कि वहाँ जो है जो भारतीय जनता पार्टी का कोर वोटर है उस कंस्टिट्यूएंसी में भूमिहार समाज, उसके अंदर काफ़ी रोष था, काफ़ी नाराजगी थी। एक तो उम्मीदवार को जिस ढंग से इन लोगों ने थोप दिया वहाँ, दूसरे वहाँ देखा कि ये रामसूरत राय उसी कंस्टिट्यूएंसी के रहने वाले हैं, वहीं के वोटर हैं वो, या अने क्या नाम है अजय का भी वो क्षेत्र रहा है, पार्लियामेंट्री क्षेत्र रहा है। इन लोगों ने ही डिसीजन लिया, इन लोगों ने ही उम्मीदवार जो है तय कर दिया संजय जायसवाल के साथ मिल करके। इसको लेके बहुत रोष है, क्योंकि एक बार बेबी जो है, जो भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदवार बनाई गई है, वो विधायक रह चुकी है और उसका तजुर्बा बहुत ही खराब रहा है उस क्षेत्र का, खाली भूमिहार समाज का नहीं, पूरे क्षेत्र के मतदाताओं का तजुर्बा बहुत ही खराब रहा है। तो उस दूसरे तरफ जो है मुसाफिर पासवान का असामयिक जो मृत्यु हुई, और मुसाफिर पासवान के बारे में आमतौर पर धारणा है कि इस आदमी ने अपने जीवन में संघर्ष करके एक स्थान अपना बनाया, पाँच साल के लिए उसको हम लोगों ने वोट दिया था, वो चला गया, उसका बेटा खड़ा है, उसका बेटा पढ़ा लिखा है, नम्र है, भद्र है, इसको मौका देना चाहिए। और ये फीलिंग जो है हर बिरादरी में, हर समाज में, इसलिए हमारा जो वोट का आधार है वहाँ वो बहुत बड़ा है। इसलिए हम इस मामले में आश्वस्त हैं कि हमारी जीत होगी, और जीत ही नहीं होगी माने अच्छे खासे मार्जिन से हमारी जीत होगी।